नमस्कार दोस्तों, द लर्नर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज अपन पढ़ेंगे कक्षा आठ का लेसन लास्ट छः नंबर, जो कि है मानव संसाधन। और एक बात बता देता हूं दोस्तों, अभी राजस्थान पुलिस के एग्जाम कंडक्ट करवाए गए, जितने के जितने प्रश्न दोस्तों आए हैं राजस्थान पुलिस के पेपरों में, सारे के सारे दोस्तों माध्यमिक और NCERT की बुक से उठे हैं। माध्यमिक और NCERT की जो पुस्तकें हैं दोस्तों वहाँ से आए हैं, एक सिंगल प्रश्न बाहर नहीं गया है इनसे। जीके से संबंधित जो भी पोर्शन है सारा यहीं से है। अभी ये प्रश्न पूछा गया था कि भारत में मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना कब की गई, तो उन्नीस सौ पिचासी। ये दोस्तों आठवीं क्लास पार्ट छः से प्रश्न दिया गया है। मैं एक एक प्रश्न दिखा सकता हूँ दोस्तों कि ये प्रश्न इस बुक से आया है, तो आप विश्वास कीजिए प्रश्न यहीं से आने, कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो। तो देखिए, मानव संसाधन को अंतिम संसाधन कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? मैंने महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ लिखी है, यदि आपको डिटेल में पार्ट पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं, बुक मना ही नहीं है। बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आने लायक है वो सारी नोट्स में है, ठीक है। तो मानव संसाधन को अंतिम संसाधन कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतिम संसाधन कहते हैं। और मानव संसाधन है दोस्तों, ये महत्वपूर्ण संसाधन है। क्या है? महत्वपूर्ण संसाधन है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना भारत में उन्नीस सौ पिचासी में की गई। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, उन्नीस सौ पिचासी में मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना की गई। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, ओशेनिया किसे कहते हैं? ओशेनिया, तो ये एक पॉइंट है दोस्तों। तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, प्रशांत महासागर में मिलने वाले द्वीप आते हैं, उनको दोस्तों ओशेनिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ओशेनिया। ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, प्रशांत महासागर में मिलने वाले द्वीप है, इन सबको मिलाकर क्या कहते हैं? ओशेनिया कहते हैं। तो ये शब्दावली आप ध्यान में रखना, ओशेनिया। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, नब्बे प्रतिशत जनसंख्या पृथ्वी के तीस प्रतिशत भाग पर जीवन व्यापन करती है। तो नब्बे प्रतिशत जनसंख्या है वो पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जीवन व्यापन करती है? तो पृथ्वी के तीस प्रतिशत भाग पर जीवन यापन करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। चीन, Bharat, USA, Indonesia, Brazil, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, रूस, जापान। तो ये क्रम से दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। चीन, Bharat, USA, Indonesia, Brazil, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, रूस, जापान, ये सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश हैं, ठीक है। विश्व की साठ प्रतिशत जनसंख्या दोस्तों इन्हीं देशों में निवास करती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विश्वत विश्वत वर्तीय या विषुवतीय वनों के क्षेत्र मरुस्थलों ध्रुवीय प्रदेशों में जनसंख्या विरल है, यानी विषुवतीय वन है यानी विषुवत रेखीय वन है, वहाँ मरुस्थल ध्रुवीय प्रदेशों में दोस्तों जनसंख्या क्या है? विरल है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, विश्व की पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या एशिया व अफ्रीका महाद्वीप में निवास करती है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, विश्व की पिचहत्तर प्रतिशत जनसंख्या एशिया व अफ्रीका में निवास करती है।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जनसंख्या के अध्ययन को डेमोग्राफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेमोग्राफी बोलते हैं जनसंख्या के अध्ययन को। जनगणना दोस्तों, जो जनगणना करते हैं उसे सेंसस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेंसस बोलते हैं, ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, प्रति वर्ग किलोमीटर में मिलने वाले लोगों की जनसंख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। यानी प्रति वर्ग किलोमीटर में दोस्तों जितने लोग पाए जाते हैं उनको क्या कहते हैं? जैसे एक किलोमीटर ये, एक किलोमीटर ये, जैसे प्रति एक किलोमीटर वर्ग क्षेत्रफल पर मिलने वाले लोगों की जनसंख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। संपूर्ण विश्व का दोस्तों जनसंख्या घनत्व कितना? इक्यावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, संपूर्ण विश्व का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो इक्यावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। सबसे अधिक जनघनत्व दोस्तों दक्षिण, सबसे अधिक जनघनत्व दोस्तों दक्षिण मध्य एशिया में है। कहाँ है सबसे अधिक जनघनत्व? कहाँ है? दक्षिण, दक्षिण मध्य एशिया में है। कहाँ है? दक्षिण मध्य एशिया में। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक। तो जनसंख्या वितरण को कौन कौन से कारक प्रभावित करते हैं? तो भौगोलिक कारक दोस्तों, सीधी सी बात है, भौगोलिक कारक प्रभावित करेगा। स्थलाकृति है, जलवायु है, मृदा है, जल है, खनिज है, ये भौगोलिक कारक हैं जो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करेंगे। आर्थिक कारक भी दोस्तों करेगा। आर्थिक कारक में महत्वपूर्ण कारक है दोस्तों औद्योगिकरण, ये सर्वाधिक प्रभावित करता है। जहाँ उद्योग धंधे ज़्यादा होंगे या आर्थिक लाभ लोगों को ज़्यादा होगा वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा मिलेगी। जहाँ पर आर्थिक लाभ, लाभ कम होता है वहाँ पर निश्चित रूप से जनसंख्या क्या है, कम मिलती है। सांस्कृतिक कारक भी दोस्तों प्रभावित करता है। सामाजिक कारक दोस्तों, शिक्षा, आवास, स्वास्थ्य की सुविधा यदि अच्छी उपलब्ध है तो वहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा मिलेगी, या जहाँ पर ये चीज़ें नहीं है तो वहाँ पर जनसंख्या कम मिलेगी। अब एक है दोस्तों जीवन प्रत्याशा, एक इधर दोस्तों शब्दावली है, क्या होती है जीवन प्रत्याशा? तो मानव की औसत आयु को दोस्तों जीवन प्रत्याशा कहते हैं। क्या कहते हैं? औसत आयु को जीवन प्रत्याशा। जैसे ऐसे बोल दे कि भारत की जीवन प्रत्याशा कितनी है, तो सत्तर साल, पचास साल, इक्यावन साल, या जैसे चीन की जीवन प्रत्याशा कितनी है कि नब्बे साल। तो जीवन प्रत्याशा का मतलब है कि मानव की औसत आयु को क्या कहते हैं? जीवन प्रत्याशा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है प्राकृतिक वृद्धि दर किसे कहते हैं? प्राकृतिक वृद्धि दर, तो दोस्तों जन्म दर और मृत्यु दर का जो अंतर होता है उसको प्राकृतिक वृद्धि दर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राकृतिक वृद्धि दर। अब जनसंख्या वृद्धि का कारण क्या होता है दोस्तों? तो जनसंख्या वृद्धि का कारण दोस्तों प्राकृतिक वृद्धि दर ही होता है। क्या होता है? प्राकृतिक वृद्धि दर। कैसे? यदि मृत्यु दर कम हो, जन्म दर अधिक हो, जन्म ज़्यादा मृत्यु दर कम हो, तो निश्चित रूप से क्या होगी? जनसंख्या वृद्धि होगी। यदि दोस्तों जन्म दर है, जन्म दर है ये कम हो, मृत्यु दर ज़्यादा हो, तो जनसंख्या घटेगी, ठीक है। तो जनसंख्या की तीव्र वृद्धि और जनसंख्या के घटने का कारण ही प्राकृतिक वृद्धि दर जिम्मेदार है। कौन है? प्राकृतिक वृद्धि दर। यानी ये दोस्तों जन्म मृत्यु का जो ये सिस्टम है ना, यदि जन्मे ज़्यादा मरे कम तो जनसंख्या बढ़ेगी, यदि मरे ज़्यादा जन्मे कम तो दोस्तों ये जनसंख्या है ये डाउन होगी, ठीक है। और प्राकृतिक वृद्धि दर का मतलब क्या हो गया, ज़्यादा जन्मे मरे कम, तो ये वृद्धि दर ज़्यादा होगी, ठीक है। तो जनसंख्या वृद्धि का कारण प्राकृतिक वृद्धि दर है। क्या है? प्राकृतिक वृद्धि दर, याद रह जाएगा। अब दोस्तों उत्प्रवासी किसे कहते हैं, आप्रवासी किसे कहते हैं? जो लोग दोस्तों देश छोड़कर दूसरे देश में जाते हैं उनको उत्प्रवासी कहते हैं। जो दूसरे देश से एक देश में आते हैं, यानी जैसे अफ्रीका से भारत में आ जाए, उसको आप्रवासी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आप्रवासी। सूडान दोस्तों इकलौता देश है दुनिया का जहां उत्प्रवासन जनसंख्या को तेजी से घट रहा है। यानी सूडान दुनिया का ऐसा देश है वहाँ से वहाँ की जो जनसंख्या यानी वहाँ के लोग हैं वो बाहर नहीं जा रहे, उत्प्रवासी कम हो रहे हैं, ठीक है, तेजी से घट रहा है। तो ये दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि दुनिया का ऐसा कौन सा देश है जहाँ पर दोस्तों उत्प्रवासन कम हो रहा है। क्या कम हो रहा है? उत्प्रवासन, यानी उस देश से लोग बाहर कम जा रहे हैं, तो वह है सूडान। और देखिए दोस्तों आर्थिक विकास जनसंख्या को प्रभावित नहीं करता है, ठीक है, तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों। आर्थिक विकास है ये जनसंख्या को प्रभावित नहीं कर सक करता है। जनसंख्या मतलब समझ रहे हो, जनसंख्या वृद्धि होना, जनसंख्या घटना, इस चीज़ को आर्थिक विकास है ये प्रभावित नहीं करता। ये ध्यान रखना फैक्ट है दोस्तों, अपने दिमाग में आ जाए। निम्न में से कौन सा जनसंख्या वृद्धि का कारण है, निम्न में से कौन सा जनसंख्या के कमी का कारण है। तो आर्थिक विकास है ये ना तो जनसंख्या वृद्धि के लिए जिम्मेदार है, ना ही जनसंख्या के घटने के लिए जिम्मेदार है। यानी आर्थिक विकास है ये दोस्तों जनसंख्या वृद्धि और जनसंख्या कमी को प्रभावित नहीं करता है। दिमाग में बिठा लेना ये पॉइंट, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, अब कैसे मैं बताऊं आपको आर्थिक विकास। जैसे एक उदाहरण देता हूं, जो जापान देश है दोस्तों दुनिया का सबसे विकसित देश है, ठीक है, और वहां पर जनसंख्या ज़्यादा नहीं है जापान में, ठीक है। वहीं बांग्लादेश है दोस्तों गरीब देश है और यहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा है। और यदि आर्थिक विकास प्रभावित करता तो जापान में आर्थिक विकास ज़्यादा है, वहाँ पर जनसंख्या भी ज़्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं है। बांग्लादेश है गरीब देश है, वहाँ पर जनसंख्या कम होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है, जनसंख्या तो बहुत है। तो आर्थिक विकास ये प्रभावित नहीं करता है, दिमाग में रखना चाहिए, ठीक है। भारत जनसंख्या वृद्धि में आदर्श स्थिति में है। भारत जनसंख्या वृद्धि में क्या है? आदर्श स्थिति में, यानी यहाँ जन्म दर और मृत्यु दर ठीक ठाक चल रही है, ठीक है। अब दोस्तों जनसंख्या से संबंधित पिरामिड, क्या जनसंख्या से संबंधित पिरामिड, ये चीज समझना। जनसंख्या का संगठन जनसंख्या की संरचना को दर्शाता है। तो जनसंख्या की संरचना को क्या दर्शाता है? जनसंख्या का संगठन, जिसमें लिंग, आयु, शिक्षा का स्तर, स्वास्थ्य दशाएं आदि आती है, ठीक है। जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? जनसंख्या पिरामिड से किया जा सकता है, ठीक है। जनसंख्या संगठन का अध्ययन किससे किया जा सकता है? जनसंख्या पिरामिड से। अब दोस्तों एक पिरामिड आपके सामने, इसको थोड़ा सा समझना।
ये केन्या का पिरामिड है, कहाँ का? केन्या का। आठवीं क्लास में दिया है दोस्तों, मेरे चित्र तो सही नहीं बने लेकिन मैं समझा दूंगा क्या चीज़ है। देखिए, जन्म दर माइनस मृत्यु दर उच्च हो, यानी जन्म दर कम हो मृत्यु दर उच्च हो, ठीक है, तो इस तरह का पिरामिड बनेगा। देखिए यहाँ पर बाल मृत्यु दर ज़्यादा हो रही है, क्या हो रही है? बाल मृत्यु दर ज़्यादा हो रही है। तो देखिए दोस्तों यहाँ तो ये सिस्टम ऐसा चलेगा, लेकिन जब ये मरी गए इतने होकर के आगे फिर ये सिस्टम ऐसे बन जाएगा, समझ आया? क्योंकि यहाँ पर जन्म दर क्या है, ठीक है, जन्म दर भी ठीक ठाक है, उच्च है, और मृत्यु दर भी उच्च है, ठीक है। तो जन्म जितने जन्मेंगे दोस्तों, यहाँ बाल मृत्यु दर ज़्यादा होगी तो ऊपर जा करके ऐसा पिरामिड बन जाएगा। यानी जब ये यहाँ आकर मर ही गए बच्चे, यहीं आकर मर गए, तो फिर बूढ़ा कौन होगा? तो यहाँ पर दोस्तों ये इस तरह का पिरामिड बनेगा। किस तरह का? इस तरह का। आगे और दोस्तों डिटेल में पिरामिड है वो देखेंगे। एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पर 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक वृद्धि दर। किसी देश में जन्म दर व मृत्यु दर का अंतर क्या कहलाता है? प्राकृतिक वृद्धि दर कहलाता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जनसंख्या पिरामिड के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से विचार कीजिए। तो यह किसी देश की जनसंख्या का संगठन का अध्ययन करने की विधि है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। नीचे वाले सारे दोस्तों असत्य है। देखिए, जनसंख्या पिरामिड में बच्चों की संख्या को ऊपरी भाग में और वृद्धों की जनसंख्या को निचले भाग में दिखाया जाता है, नहीं गलत है। जनसंख्या पिरामिड में दोस्तों बच्चों बच्चे हैं इनको नीचे दिखाया जाता है, वृद्ध है इनको ऊपर दिखाया जाता है, क्योंकि पिरामिड ऐसे चलता है, ठीक है। फिर देखिए, यदि देश की जन्म दर ऊंची होगी तो जनसंख्या पिरामिड तीव्रता से संकरा होगा। नहीं, देश की जन्म दर ऊंची होगी तो तीव्रता से संकरा कैसे होगा? यदि हाँ मृत्यु दर ज़्यादा होगी और जन्म दर भी ऊंची होगी तो ऊपर से संकरा होगा। यदि जनसंख्या जन्म दर ऊंची होगी तो जनसंख्या पिरामिड दोस्तों नीचे से भी ऐसा होगा, ऊपर से भी ऐसा चलेगा, ठीक है, इस तरह से चलेगा। नीचे देखिए जनसंख्या पिरामिड, अब मैंने दोस्तों अलग से बनाए थे क्योंकि मेरे भी ये थोड़े समझ में नहीं आई थी कहानी, फिर मैंने सब देशों के बना लिए, ठीक है। तो देख लीजिए जनसंख्या पिरामिड केन्या, केन्या का, तो देखिए जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ही ऊंचे है केन्या की, क्या है? ऊंचे है, तो आधार चौड़ा होगा, जन्म दर भी ऊंची है मृत्यु दर भी ऊंची है, तो आधार तो चौड़ा होगा, यानी यहाँ पर जन्म दर भी ज़्यादा है और मृत्यु दर भी ज़्यादा है, तो यहाँ तो फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मृत्यु ज़्यादा हो गई ना यहाँ पर, जन्मे यहाँ आकर सब मर गए तो ऊपर जाकर दोस्तों पतला हो जाएगा पिरामिड, तो ऐसा बनेगा। ये केन्या का पिरामिड है, क्योंकि बाल मृत्यु दर ज़्यादा है और बच्चे जन्म तो लेते हैं लेकिन उनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, तो ऊपर से ऐसा पिरामिड बनेगा। अब भारत का देखिए दोस्तों, भारत का आदर्श स्थिति में है मृत्यु दर विशेष रूप से छोटे बच्चों की, ठीक है, और वहाँ युवा वर्ग का पिरामिड चौड़ा होगा।
क्योंकि शिशु प्रौढ़ावस्था तक जीवित रहते हैं, इसका अर्थ है मजबूत और वर्धमान बढ़ती हुई श्रम शक्ति। तो भारत में दोस्तों बढ़िया सिस्टम है, यानी यहाँ पर दोस्तों बच्चे हैं वो जन्म मतलब ज़्यादा संख्या में नहीं ले रहे, मतलब जन्म दर ज़्यादा नहीं है और मृत्यु दर भी ज़्यादा नहीं है, आदर्श स्थिति सी है। फिर दोस्तों ये मतलब आगे चलेगा तो इस तरह से चलेगा, क्या चलेगा इस तरह से, तो युवा वर्ग ज़्यादा होगा, भारत में युवा वर्ग ज़्यादा है तो वहाँ की श्रम शक्ति और ये दोस्तों मजबूत हो रही है, तो ये वर्धमान पिरामिड है। ऊपर जाकर के दोस्तों वृद्ध है वो तो मरेंगे, तो ऊपर से ऐसा हो जाएगा। तो दोस्तों ये ऐसा चलेगा भारत वाला, ठीक है। तो भारत वाला पिरामिड आदर्श स्थिति में है, तो ये चीज़ ध्यान में रखना आप, ठीक है। जापान का देखिए दोस्तों, जन्म दर कम जन्म दर वाले जापान जैसे देश का आधार संकरा होता है, यहाँ भविष्य में जनसंख्या की कमी होगी, तो ये भी दोस्तों गलत है। भविष्य में जनसंख्या की कमी होगी जापान में, तो ये चीज़ भी गलत है, क्योंकि यहाँ जन्म कम लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ क्या है, जन्म दर वाले कम जन्म दर, जन्म कम लेते हैं, कम जन्म लेंगे तो सीधी सी बात है फिर युवा वर्ग कम होता जाएगा। और फिर आ, नीचे से दोस्तों ये संकरा हो गया, आधार संकरा हो गया, और दोस्तों आधार संकरा है तो भविष्य में जाके ये संकट बढ़ जाएगा। लेकिन युवा वर्ग तो ठीक ठाक है, यहाँ से ऐसा चल गया, बीच में दोस्तों मृत्यु दर हो गई, फिर ऊपर से ऐसा, इस तरह से चलता है, ठीक है। तो घटी मृत्यु दर के कारण लोग वृद्धावस्था तक पहुंचते हैं, ठीक है, यानी अत्यधिक घटी मृत्यु दर के कारण, यानी मृत्यु दर यहाँ पर कम है और लोग लंबे जीवन मतलब जीते हैं लंबे टाइम तक है, तो वृद्धावस्था तक पहुंचे। तो यहाँ का पिरामिड दोस्तों नीचे से संकरा चलेगा क्योंकि जन्म दर कम है, बीच में से दोस्तों ऐसे मतलब ऐसे चलेगा, ऊपर से फिर ऐसे हो जाएगा, फिर वापस ऐसे चलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो वृद्धावस्था में जो लोग चाहते हैं वो मरते कम है, ठीक है। तो ये जापान का इस तरह से चलेगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, मनुष्य एवं वनस्पति प्राणीजात किस प्रकार के संसाधन है, तो जैव संसाधन है दोस्तों, ये आया था दोस्तों अभी पुलिस में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए संसाधन वर्गीकरण, तो सामीप्यता के आधार पर नवीकरणीय व अनवीकरणीय, यानी जिनको बनाया जा सके दोबारा वो नवीकरणीय, जिनको नहीं बनाया जा सकते वो अनवीकरणीय। स्वामित्व के आधार पर दोस्तों निजी, सहकारी, सार्वजनिक, ठीक है। विकास के स्तर के आधार पर दोस्तों संभावी संसाधन एवं संचित कोष संसाधन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों परमाणु ऊर्जा केंद्र, तो ये कौन सा कहाँ पर है, देखिए नानेरा, नरोरा, नरोरा दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ठीक है। काकरापारा ये दोस्तों गुजरात में है, केगा है दोस्तों ये कर्नाटक में है, और कलपक्कम ये दोस्तों तमिलनाडु में है। तो ये दोस्तों अलग से प्रश्न है, ये पीछे के पाठों के हैं जो हो चुके हैं अपने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए भारत का कौन सा स्थान ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति उत्पन्न करता है, तो ये कच्छ की खाड़ी, गुजरात कच्छ की खाड़ी, ये भी दोस्तों पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित में से किन स्थानों पर भूतापीय ऊर्जा का उपयोग विद्युत उत्पादन में किया जाता है, तो दोस्तों किसका किया जाता है, तो दोस्तों इन दोनों का ही होता है इसमें, पुंगा घाटी का और पार्वती घाटी मणि, पार्वती घाटी मणिकरणम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उद्योगों की स्थापना को प्रभावित करने वाले कारक, तो कच्चे माल की उपलब्धता, श्रमिक, ऊर्जा संसाधन और बाजार, ये सारे ही दोस्तों प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, इस पाठ से संबंधित प्रश्न, विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या किस महाद्वीप में है? तो एशिया में। ये भी प्रश्न आ गया दोस्तों अभी। भारत सरकार के अधीन मानव संसाधन विकास मंत्रालय की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी, सीधा का सीधा प्रश्न उठाया पीछे वाला पुलिस में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विश्व की नब्बे प्रतिशत जनसंख्या लगभग कितने प्रतिशत भाग पर निवास करती है? तीस प्रतिशत पर। यह भी दोस्तों आ गया प्रश्न अभी। वर्ष उन्नीस सौ सत्तर <clears throat> के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? तो तीन अरब। संपूर्ण विश्व का औसत जनसंख्या घनत्व कितना है? तो इक्यावन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। किस देश के सबसे बड़े संसाधन होते हैं? तो किसी देश के सबसे बड़े संसाधन मानव यानी लोग। जनसंख्या घनत्व का तात्पर्य तो प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की जनसंख्या। जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारक तो भौगोलिक कारक, आर्थिक कारक, सामाजिक कारक, उपरोक्त सभी। जनसंख्या को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों में सम्मिलित है जलवायु, मृदा, तो ये दोस्तों उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जन्म दर को मापा जाता है, तो देखिए दोस्तों प्रति एक हजार व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या, ये जन्म दर है दोस्तों, यानी प्रति एक हजार व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या। ऐसे ही दोस्तों मृत्यु दर भी एक हजार पर ही। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या कितनी थी? तीन अरब थी। नेक्स्ट देखिए, भारत की जनसंख्या का औसत घनत्व कितना है? तो तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ये पुलिस में आया दोस्तों अभी प्रश्न, सीधा का सीधा प्रश्न। और आप दोस्तों कितनी बड़ी बड़ी गाइडें पढ़ लेना, कितनी कोचिंगों के नोट्स पढ़ लेना, यदि आपने छठी से लेकर के आठवीं तक, कम से कम आठवीं तक तो मैं मानता हूँ NCERT, और यदि आपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें नहीं पढ़ी है तो दोस्तों आप मान लीजिए कि समझ रहे हो पतन की ओर हो, क्योंकि प्रश्न वहीं से आने, वो प्रश्न अपने गलत हो रहे हैं छठी से आठवीं वाले, तो अपन ने चाहे कितने ही अच्छे अच्छे नोट्स पढ़ लिए हों, बेकार है सारी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कारक जनसंख्या वितरण को प्रभावित करते हैं? तो ये सारे ही करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, जनसंख्या के अंतर्गत प्राकृतिक वृद्धि दर से क्या अभिप्राय है? तो किसी देश, किसी देश, ये भी समझा चुका दोस्तों, किसी देश में जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का अंतर प्राकृतिक वृद्धि दर, प्रश्न लिख लिया था दोस्तों मैंने। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, लोग जो देश छोड़ते हैं अप्रवासी कहलाते हैं, वे लोग जो बाहरी देशों से किसी नए देश में आते हैं उत्प्रवासी कहलाते हैं। तो ये दोस्तों दोनों ही गलत है, उल्टा दे रखा है इन्होंने। तो जो लोग किसी देश को छोड़ते हैं वो उत्प्रवासी कहलाते हैं, वे लोग जो बाहरी देश से किसी देश में आते हैं आप्रवासी कहलाते हैं। तो ये दोनों ही गलत है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का लेसन, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों, शेयर करना, और आप सभी को दोस्तों हैप्पी दिवाली।
मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।